ज़िंदगी में प्रैक्टिकल होते होते हमने अपने इमोशंस को कब अलविदा कह दिया पता ही ना चला। पेरेंट्स बनने का डिसीजन तो एक कपल का म्यूचुअल होता है, लेकिन यही कपल जब अपनी जिम्मेदारियों को बांटना चाहते हैं तो सोसाइटी कब लड़के को जोरू का गुलाम बना देती है पता ही ना चला। आज के डिजिटल एरा के ज़माने में हमने कब वेकेशंस को दूर दराज घूमने जाना, सोशल मीडिया पे सेल्फीज़ क्लिक करके पोस्ट करना बना दिया और कब इन वेकेशंस में से अटैचमेंट्स चले गए ये हमें पता ही ना चला। ऐसे ही मसलों को हल करने के लिए हमारे व्यूवर्स को अंधेरे में से निकाल कर रोशनी में लाने के लिए एक बार फिर से आपके जज्बातों को जगाने के लिए हम ले आए हैं प्रोग्राम Youth Patrol. तो आइए सबसे पहले इस्तकबाल करते हैं Dr. Ali Akbar Gabhrani का। सलाम अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
How are you doctor?
Good, अल्लाह का एहसान। आप कैसी हो?
अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर।
माशाअल्लाह।
डॉक्टर, जिस तरह से आज के ज़माने में हम रह रहे हैं तो ये मेरा ऑब्जर्वेशन है कि हम जिस तरह का कंटेंट से हम एक्सपोज हुए हैं, जो चीज़ें हम देखते हैं, जो हमारे आसपास हमने जो लाइफ में हम चेंजेस देख रहे हैं, उसका बहुत ही ज़्यादा असर हुआ है हम पर। और इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि आज हम कहीं ना कहीं हमारे रिश्तों से डिसकनेक्ट हो चुके हैं और हमारी कोशिश है कि हमारे प्रोग्राम के ज़रिए हम एक बार फिर से अपने आप को लाइफ से कनेक्ट करें, इमोशन से कनेक्ट करें। तो वही मैं ये समझती हूँ कि जहाँ हमने अपने आप को इन चीज़ों से ऑलरेडी एक्सपोज कर दिया है और अब इस कह सकते हैं ना साइकिल में से अपने आप को निकालना इतना आसान नहीं है, तो आप क्या कहना चाहेंगे लोगों को?
बहुत ही आ, गहरा सवाल है, बहुत ही ह्यूमन इमोशन से टच सवाल है। सो, पहले तो मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा कि इतनी डीप थिंकिंग वाला सवाल आपने लाए कि हमारे व्यूअर्स जाग जाए।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
क्या हुआ है over a period of time, एक आखिरी पंद्रह साल के अंदर इलेक्ट्रॉनिक टच आ गया, ह्यूमन टच खला चला गया,
एग्जैक्टली हम सोशल मीडिया पे तो कनेक्ट हो चुके हैं, लेकिन अपने घर वालों से हमने डिस्कनेक्ट कर लिया।
ह्यूमन टच चला गया।
एग्जैक्टली
अब ह्यूमन टच चला गया ना, तो इमोशन का जो स्पार्क है ना, वो ह्यूमन टच है।
एब्सोल्युटली।
अब ह्यूमन टच चला गया तो स्पार्क कम हो गया, स्पार्क कम हो गया तो मैं एक मैकेनिकल दुनिया में, टेक्निकल दुनिया में चला गया। मेरा जो 80 परसेंट जो इमोशनल कोशंट है,
कहाँ है अब?
अच्छा, वो 80% भी वो हाईएस्ट इमोशन क्वोशंट था, हम उसमें भी एक्सेस कर पाते थे 20, 25, 30, 40 तक।
राइट। जी।
अब ये सिचुएशन आ गई कि मैं मेरी मम्मी के साथ में हूँ, डिस्कनेक्ट हूँ, मेरे डैडी के साथ में हूँ, मेरे डिस्कनेक्ट हूँ।
फिर भी नहीं है।
मैं अगर आप मुझे इजाज़त दे तो मैं थोड़ी बात करूँगा कि एक बेड शेयर करते हैं हस्बैंड वाइफ,
जी।
बट इमोशनली अलग-अलग दुनिया में जीते, फिजिकली है वहाँ पे। हमारे छोटे बच्चे को, मासूम बच्चे को, मुझे नेशनल चैनल के ऊपर बोलना अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं आपकी इजाज़त चाहूँगा कि मैं बोलूँ कि बच्चे को माँ फीड कर रही है और मोबाइल में उसका ध्यान है।
जी।
सो कहाँ हम पहुँच गए हैं,
सैड, सैड। और यही वजह है ना कि इस तरह के सवालात हमें आते हैं जो हमें सोचने पर मजबूर करते हैं कि हम इंसान तो हैं लेकिन जज्बात कहाँ हैं हमारे,
हमारे इमोशन जो है वो डिमिनिश हो रहे हैं।
डिमिनिश, डिमिनिश हो रहे हैं। और उसी तरह हमारा पहला सवाल भी है व्यूअर्स, इनका कहना है कि इनमें अब जज्बात इन्हें लगता है कि नहीं बचे।
प्लीज़
इनके अंकल गुजर गए, उनकी डेथ हो गई, इंतकाल हो गया, इनकी आंखें नम ना हुई, इनकी जो कज़िन है वो गिर गई सीढ़ियों से, उन्हें फ्रैक्चर हो गया, इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इनका कहना है इनकी फ्रेंड ने जो बहुत मेहनत से पैसे कमाए थे शेयर्स में, वो पैसे वो हार गई, वो काफ़ी रोने लगी, परेशान हो गई, लेकिन इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब ये पूछ रहे हैं क्या ये नॉर्मल है?
देखिए, पहले समझ लो कि हम इंसान जो है ना, it's a bundle of emotions.
Exactly,
हमारे पास सारे तरह के हैप्पी इमोशन भी होते हैं, सैड इमोशन भी होते हैं, anger, jealousy, happiness, joy, amusement, frustration, guilt, rejection.
राइट, जी। जी, कभी हम खुश हैं, कभी हम उदास हैं,
अच्छा, ये कभी क्या होता है कि हम एकदम हाईएस्ट लेवल ऑफ हैप्पीनेस पे होते हैं, कभी मीडियम पे होते, कभी न्यूट्रल पे होते, कभी नेगेटिव में चले जाते हैं, तो सैडनेस, एंगर, जो भी जेलसी, जो भी बोलो वो आ जाते हैं।
लो होते हैं। जी,
ये रोलर कोस्टर की तरह हमारे साथ में चलते ही रहते हैं। मैंने मैंने ये ये नेचर है, ये नेचर है।
और ये होना चाहिए, ये नेचर है।
बट मेरे पास इमोशन होते हुए भी ये बंदा या बंदी है, बंदा है मेरे हिसाब से, ये मेरा छोटा भाई है, उसके पास इमोशन है लेकिन एक्सेसिबल नहीं है उसके पल्ली, उसके लिए।
जी, राइट। कोई वजह?
हो सकता है एंजाइटी हो, हो सकता है ट्रॉमा हो, हो सकता है इतना कनेक्टेड हो गया हो दूसरी दुनिया से, technical दुनिया, digital world, कि वो अपने सारे इमोशंस उन्हें एक्सप्रेस कर, एक्सप्रेस फजूल में एक्सप्रेस कर दिया, अब नहीं बचे हैं।
दूसरी दुनिया as in okay, digital world, कि अब नहीं बचे इमोशन।
और यही एक कंपोनेंट होता है डिप्रेशन का, एक सिम्टम्स होता है डिप्रेशन का, इसको जो हम बोलेंगे एनेडोनिया।
अच्छा, ओके ओके, एनेडोनिया।
एनेडोनिया।
तो अब ये तो हमने कॉज समझने की कोशिश की, अब इसका सोल्यूशन?
अब ये सिचुएशन में ऐसा होता है कि मैं एकदम, मेरा इमोशनल अफेक्ट जो होता है ना एकदम ब्लंट होता है, ना खुशी ना गम ना कुछ, बस एकदम ऐसा नम होके बैठ जाऊंगा मैं।
कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता ना गम। क्या करना चाहिए?
अभी इस बंदे को थोड़ा एहसास हुआ है कि भाई something is wrong with me, कि मैं इमोशन होते हुए भी एक्सेस नहीं कर पाता हूँ।
कुछ गड़बड़ है,
कोई मरता है, मेरा मेरा मामा चाचा मर गया तो भी मुझे आंसू नहीं आए, मेरे फ्रेंड का एक्सीडेंट हुआ, मेरी फ्रेंड के पैसे चले गए, बट I am कोई इमोशनल बिल्कुल फ्लैट है।
कुछ फ़र्क नहीं पड़ता जी, ये कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है।
You need to immediately see a counsellor.
अच्छा, ये क्लिनिकल हो चुका है,
क्लिनिकल हो चुका है, बट काउंसलर डिसाइड करेगा कि whether you need a psychiatric treatment और not.
Okay ठीक है।
Because मैं क्यों नहीं बोलता हूं कि एक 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 कहीं ना कहीं एक स्पार्क है जो यहां तक क्वेश्चन आया है।
अच्छा, रियलाइजेशन है, रियलाइजेशन है,
अगर स्पार्क है तो हम उसको रिवर्स कर सकते हैं।
उम्मीद है, कर सकते हैं। तो ब्रदर आपसे बस यही कहना चाहेंगे, सबसे पहले बहुत ही अच्छी बात है कि आपने रियलाइज़ किया कि आपके साथ कोई मसला है, कोई इशू है और आपने सोचा कि आप हम तक सवाल भेजें। तो यस, ये जो आप फील कर रहे हैं कि किसी भी चीज़ से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, this is not normal. जिस तरह डॉक्टर ने कहा कि हर इंसान बहुत सारे इमोशन से बनता है, इमोशंस होना नेचुरल है और अगर आप फील कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं आप किसी भी चीज़ से इमोशनली कनेक्टेड नहीं हैं, आप पर किसी भी चीज़ का कोई असर नहीं होता, इट्स हाई टाइम आप जाइए किसी काउंसलर से मिलिए एंड let them decide कि आगे क्या करना है। Right doctor?
Please इंशाल्लाह प्लीज।
Will move on to the next question. Viewers, इनका कहना है कि इनकी वाइफ और ये एक अच्छी ज़िंदगी बिता रहे थे and then they decided to become parents. जब इन्हें बेबी हो गया तो इन्हें एहसास हुआ कि इनकी जो वाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा वरिड रहती है, उदास रहती है, चिड़चिड़ी हो चुकी है, ठीक है, और काफ़ी बार रात में वो बच्चा अपने हाथ में लेके रोती रहती है। तो क्या ये नॉर्मल है?
Between two to eight weeks
Post pregnancy, post delivery
prospect post delivery अगर ये तो नॉर्मल है,
नॉर्मल है, ठीक है,
क्योंकि पहले मैं आपको एनाटॉमी समझा दूं कि प्रेगनेंसी जब होती है ना तब फीमेल के हार्मोन हार्मोन जो होते हैं वो हाई होते हैं, और जैसे जैसे बच्चे का डेवलपमेंट होता है ऐसे ऐसे बॉडी के हार्मोन्स और हाई होते जाते हैं।
राइट जी, और हाई होते जाते हैं जी,
फुल टर्म प्रेगनेंसी हुई हाईएस्ट,
पीक जी,
और जब डिलीवरी हुई तो ये जो हार्मोन जो ऊपर थे वो स्लोली स्लोली खट करके नीचे आ जाते हैं।
ओके, सडन चेंज,
अब वो सडन चेंज है ना, ये क्रिएट करता है बॉडी के मेटाबॉलिज्म के अंदर, हार्मोन्स के अंदर और हम फील करते हैं, जो फीमेल होती है वो फील करती है कि भाई ये क्या हो गया। अब हार्मोनल चेंज की वजह से उसको लगता है डिप्रेशन है, मुझे मेरा बच्चा अच्छा नहीं लगता है, हस्बैंड मेरा ध्यान नहीं रखता है।
चिड़चिड़ होता है।
अब बेचारा ट्वेंटी आवर्स आपके खिदमत में है, बट स्टिल you feel मेरी सासू माँ मेरा ध्यान नहीं रखती है, बच्चा ऑन टाइम पे रोता है।
जी। right. जी।
हालांकि ये सब नॉर्मल है, बट वो जो बच्ची जो हार्मोनल चेंजेस से गुजर रही उसको ये सब लग रहा है,
जो सिचुएशन से गुजर रही है, राइट। तो क्या ऐसी फीलिंग्स होना किसी नॉर्मल मदर को एक बैड मदर बनाता है जो सोसाइटी सोचती है?
नॉर्मल है बिल्कुल। अपने दिमाग में, अपने दिमाग में, अपने दिमाग में
जी। क्योंकि अगर कोई, मैंने जितना ऑब्जर्व किया है as per my observation being a mother, I have seen कि अगर कोई इस तरह की कंप्लेंट्स करे तो आज हमारे घरों में उन्हें क्या कहा जाता है, अल्लाह ने ऐसी आपके पैर के नीचे जन्नत दी है, आप ऐसी माँ बन गए, ऐसी जन्नत मिल गई आपको, ये सब तो नॉर्मल है, ये कहा जाता है। तो क्या इस तरह के स्टेटमेंट्स देकर आप उन्हें बेटर फील करवा सकते हैं?
ये नहीं कहा जाए आने वाले दिनों में। इसीलिए ये चैनल है, इसीलिए ये प्रोग्राम है कि भाई आपकी बहू बेटी के साथ में ये जो हो रहा है उसको एडवाइस, सजेशन, रिकमेंडेशन की ज़रूरत नहीं है।
एग्जैक्टली
She is enough mature to become a mother.
Exactly
उसको सपोर्ट की ज़रूरत है, आश्वासन की ज़रूरत है, उसको हेल्प की ज़रूरत है, इमोशनल टच की ज़रूरत है, फिजिकल टच की ज़रूरत है, उसको समझने की ज़रूरत है।
जी। जी। राइट right
अगर आपको हेल्प करना पड़े तो आप अगर झुक जाओगे, उसकी थोड़ी हेल्प कर दोगे तो she will be thankful to you for a years together.
exactly exactly वो बात हमेशा याद रहेगी। जी।
वो चल रही है, वो वो बच्ची जो है वो ये स्टेज से चल रही है जहाँ डिप्रेशन होना उसके लिए लाजिम है।
अच्छा, होता ही है ज़्यादातर।
Absolutely major of the major 98%।
Okay.
अब 2% जो है वो तो कोई लकीली हो, बट ये होता है, नॉर्मल है।
हाँ।
हार्मोन्स नीचे गए, हार्मोन्स नीचे गए, उसके तीन हार्मोन होते हैं, hypothalamus, pituitary and adrenal.
तो okay Okay.
ये तीनों हार्मोन जो होते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं मूड स्विंग के लिए।
मूड स्विंग्स के लिए। ओके।
अब ये तीनों हार्मोन नीचे आ गए, बच्चा क्या करे? वो बच्ची के ऊपर कितना स्ट्रेस, प्रेगनेंसी का स्ट्रेस, उसको नई नई बच्ची, उसको पता नहीं कि how to be a mother, odd time पर होता है, मुझे नींद आती है, बच्चे को फीडिंग चाहिए, बच्चा पॉटी कर दिया,
समझ ही नहीं आएगा। जी। पता नहीं हैंडल कैसे करना है। एग्जैक्टली, there is no rest. Ji.
And वो रेस्ट के अंदर ये हमारे जो दिमाग के अंदर जो चलते हैं हार्मोनल चेंजेस होते हैं।
थॉट्स आते हैं। जी। ये तो प्रॉब्लम है डॉक्टर, ठीक है ना, और ये प्रॉब्लम से बहुत सारे लोग गुजरते हैं।
हाँ,
इसका सोल्यूशन क्या है फिर?
मैंने ऑलरेडी बता दिया, मम्मी, सास, नंदे, भाई, बहन, स्पेशली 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 हस्बैंड, एडवाइस सजेशन रिकमेंडेशन मत दो, उसको कोऑपरेट करो, उसको पैम्पर करो, उसको नर्चर करो।
ना दे।
I am telling you specially for husband.
जी,
और उसको दो कि ठीक है, दिस टू शैल पास, ये हो जाएगा, नथिंग टू वरी, साथ देने की ज़रूरत है।
साथ देने की ज़रूरत है।
इमोशनली अगर उसको हेल्प करोगे तो ये टनल तो आसानी से पास हो जाएगी।
यानी ज़रूरत है हमें उन लोगों का ख्याल रखने की जो न्यू मदर्स है। एडवाइस देना, सजेशन देना, या फिर ये कहना कि ऐसी थोड़ी आपके पैर के नीचे अल्लाह ने जन्नत दिया, अल्लाह ने एज अ गिफ्ट जन्नत दिया है, उस जन्नत को आप लायबिलिटी ना बनाएं किसी के लिए। ज़रूरत है कि आप अपनी वाइफ्स का ख्याल रखें, अपनी बहू का, अपनी बेटी का ध्यान दें, उनके इमोशन को समझने की कोशिश करें और उनके साथ कोऑपरेट करने की कोशिश करें।
और अगर ये पीरियड के बाहर भी अगर आपको लगता है कि ये इसका डिप्रेशन, पोस्टपार्टम डिप्रेशन अगर कंट्रोल में नहीं आता है, seek counsellor counselling help, seek gynaec help, ये रिक्वायर्ड है।
ये रिक्वायर्ड है, ये कोई ड्रामा नहीं है।
अगर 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 बियॉन्ड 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 पीरियड के बाहर जावे तो you have to take help.
जी ji जी, ये समझदारी होने की ज़रूरत है।
What is the problem? कुछ गोलियां देंगी। यस यस
जी, कि अगर ऐसा है कि ये चीज़ें कंटिन्यू होती हैं वो after eight weeks, right doctor?
Yes, हाँ, eight to ten weeks हाँ, डिपेंड।
Eight to ten weeks. जी, अगर आपको आठ से दस हफ्ते के बाद भी यही लगता है कि आपकी जो पार्टनर है वो अभी भी डिप्रेस फील कर रही है, सैड फील कर रही है, छोटी छोटी बात पर रोती है, तो प्लीज़ ना ही इसे ड्रामा समझिए, ना इस तरीका का कंपैरिजन करिए कि हमने भी तो बच्चे पैदा किए हैं। ज़रूरत है आप उन्हें किसी काउंसलर के पास, कोई अच्छी गायनक के पास ले जाएं और ये बात समझने की कोशिश करें that she needs help. शायद आपके वक्त में ये चीज़ें नहीं होती थी, इतना एक्सेसिबल नहीं था मेडिकल हेल्प, लेकिन आज है, तो उस बात को यूज़ करने की ज़रूरत है। Right doctor?
Please Please,
Will move on to the next question. जी, सलाम डॉक्टर, मेरा बेटा बत्तीस साल का है, वो अब्रॉड में है और चाहता है हम भी उसके पास वहीं दुबई चले जाएं, जबकि उसके पापा और मैं हैदराबाद में खुश होना, लेकिन वो फोर्स कर रहा है हमें, अब क्या करना चाहिए?
सबसे पहले तो मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करूँ कि माशाअल्लाह आपने, अल्लाह ने आपको इतनी इतना अच्छा बच्चा दिया कि who is missing parents.
अल्हम्दुलिल्लाह। Exactly exact आज के इस ज़माने में जहाँ लोग बोलते हैं ना आई मी my self वाले हो चुके हैं, वहाँ पे he wants his parent,
हाँ, he wants his parent, he is missing. आप आप क्वेश्चन को अगर रीड करो तो आपको सेंस आएगा, आपको स्मेल आएंगी कि बच्चा जो है वो माँ बाप को मिस कर रहा है।
they are lucky. जी, राइट राइट,
उसको पूछो कि बेटा आप क्यों बुलाना चाहते हो हमको, और आप अपने आप को आईने में खड़े रहकर पूछो कि मैं क्यों नहीं जाना चाहती हूँ।
आप भी तो मिस कर रहे होंगे आपके बच्चे को।
हाँ,
जी,
ऑल सेट एंड डन। आप अपने बच्चे को बोलो कि बेटा आप मिस कर रहे हो, हम लोग आते हैं वहाँ पर, हम लोग आएंगे, एज ए वेकेशन रहेंगे, आपका दिल खुश करेंगे, हमारा भी पेट भरेगा, आपका भी इमोशनल पेट भरेगा, will come back.
फिर वापस आ जाएंगे। जी
I am happy with your dad.
Ji, you enjoy your time, will enjoy our time. Ji,
हाँ, but at the same time will see that हम लोग फ़ोन पे बात करते हैं, हम लोग कनेक्टेड रहे, हम आपको तकलीफ, आपको कोई तकलीफ ना हो, हमको कुछ तकलीफ ना हो।
राइट, कनेक्टेड रहे। जी
एंड सिक्स मंथ वन ईयर हम लोग आपके पास आते जाते रहेंगे।
जी, ये एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है।
हाँ बिल्कुल।
जी, तो ऐसा देखा जाए तो कोई मसला ही नहीं है, बहुत इजीली हल हो सकता है।
हम्म, हाँ,
आप अपने बच्चे से कह सकती हैं, सबसे पहली बात यू आर लकी कि आपके बच्चे चाहते हैं कि आप उनके पास जाए, तो जाइए, वेकेशन मनाइए, दुबई घूमिए, उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उनको अपने हाथ का ब-, खाना बनाकर खिलवाइए, ठीक है, enjoy and then come back.
very good, very good, new perspective, yes, मुझे अच्छा लगा।
फिर वो आपका बच्चा भी खुश, आप भी खुश, और इसी तरह आते जाते रहिए। Right doctor, will move on to the next question.
Please.
Ji, hello doctor, I had numbness after my father's death. It, it has been two years since then. The brain gets easily drained and stops to think after a certain time in an exam. Old memories are blurry. Sometimes I feel highly grateful and the opposite of the other days. Not even a days, not even a day goes by without anxiety and worry. इनका कहना है कि इनके वालिद की डेथ को दो साल गुजर चुके हैं, लेकिन ये बहुत ही जल्दी मेंटली थक जाते हैं, एग्ज़ाम में इन्हें चीज़ें याद नहीं रहती है, इनकी जो मेमोरीज़ है वो काफ़ी ब्लरी हो चुकी है। कभी कभार ये काफ़ी ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, काफ़ी बार इन्हें ऐसा लगता है कि क्यों हुआ इनके साथ जो भी हुआ, परेशान रहते हैं हमेशा।
डैडी की एक्सपायर होने के बाद में एक flood of feelings, tsunami of feelings, grief के पांच स्टेजेस रहते हैं।
जी, right, ओके,
डिनाइल,
हाँ जी, आप एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते हैं।
मैं एक्सेप्ट ही नहीं करूं, फिर वो डिनाइल की वजह से एंगर, फिर एंगर की वजह से बार्गेनिंग,
जी, बार्गेनिंग एज इन,
शायद मेरे डैडी वापस आ जावे, हो सकता है कि ये मेरा सपना हो, नहीं ऐसा नहीं हो सकता है, नहीं फिर बोलता है नहीं नहीं ये तो हम लोग खुद जाके दफन करके आए हैं।
अच्छा, एक्सेप्ट नहीं करते हम। जी,
It is all going into my head.
Right right,
Then this creates a depression
अच्छा, ओके,
कि नहीं अभी तो चले गए, I know.
I lost him,
And finally acceptance कि हाँ यह सभी एक्सेप्ट मैंने कर लिया कि he is no more, he is not there, he will not come back ever.
he is not there. जी, ये पांच स्टेजेस से हर कोई गुजरता है,
अभी ये पहला, ये पहला एक्सेप्टेंस भी आ सकता है, पहला डिप्रेशन भी आ सकता है, पहला एंगर भी आ सकता है, एनीथिंग कैन ऊपर नीचे हो सकता है, बट ये पांच होता है।
डिनाइल भी आ सकता है, एनीथिंग। जी, लेकिन ये होता है, होता है। जी,
It's a cycle.
तो क्या करना चाहिए?
अभी फर्स्ट चीज तो आपको अवेयरनेस होनी चाहिए कि it's a natural cycle,
Everyone has to go.
everyone has to face this. And let me tell you कि जब तक ये ग्रीफ नहीं होगा,
Okay
expression of grief is very important.
जी, इसका भी लाइक कोई फ़ायदा है?
नहीं सप्रेस नहीं तो आप एक्सप्रेस नहीं करोगे तो सप्रेस हो जाएगा, सप्रेस हो जाएगा तो फिर वो कोई अगली फॉर्म में निकलेगा वो, because ये तो इमोशन है ना,
डिप्रेशन में जाएंगे। ओके, राइट राइट, एक्सप्रेस होना ज़रूरी है।
एक्सप्रेस होना ही जरूरी है।
जी,
ये एक्सप्रेस एक्सप्रेस नहीं हुआ तब तक दो साल तक इसने संभाल के रखा है अपने अपने इमोशंस को।
अच्छा, ओके, इसीलिए फ़िलहाल इन्हें इतना
इसके लिए नमनेस, मतलब ये इतना इतना उसको इतना फ्लड हो गया है उसके दिमाग के अंदर कि उसका दिमाग कभी कभी काम करना बंद कर देता है, एकदम नमनेस आ जाती है, ब्लैंक हो जाता है, ब्लैकआउट।
समझ ही नहीं आता क्या करना चाहिए।
अब ग्रीफ काउंसलर के पास अगर ये गया बंदा तो हम क्या करते हैं, ग्रीफ काउंसलर क्या करते हैं, उसको वो स्टेज पे चल लेके जाते हैं कि वो अपना express of expression of emotion express कर सके।
फिर से।
तो जो सप्रेस है वो एक्सप्रेस हुआ, जो बॉटल अप है वो रिलीज हुआ, जो रिलीज यहां से रिलीज हुआ, तो यहां पे you feel comfortable.
जी। जी, you feel light. So इन्हें ज़रूरत है।
सिंस मैंने पहले बताया था, कोई एपिसोड में बताया होगा, मुझे याद है कि grief period is between four to six month.
अच्छा, उससे ज़्यादा नहीं,
तब तक आपको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, वो over a period of time slowly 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 वो नेचुरली होता है।
नेचुरली होता है वो।
This is natural cycle.
ji, Right,
But अगर ये सिक्स मंथ के ऊपर हुआ है,
you need help,
it needs a question mark, then you need to see a grief counsellor.
यानी ज़रूरत है इन्हें फ़िलहाल जाने की।
काउंसलर क्या करेगी या क्या करेगा आपको?
जी, राइट।
आपको वो इमोशनली होल्ड करके वहां तक ले जाएगा जहां आप इमोशन को एक्सेस कर पाओ और आप एक्सेप्ट कर पाओ और उसको एक्सप्रेस कर पाओ।
अच्छा, ऐसे होता है और ये ज़रूरी है।
होता ही है, ये पूरी साइकिल है, ये जरूरी है, नहीं तो होल्ड कर, आप इमोशन को अगर बॉटल अप करके रखोगे
जी, राइट,
तो तो अगली फॉर्म में ही कहीं बाहर आएगा।
जी।
इमोशन will not die,
अच्छा, वो कभी ना कभी आता ही है।
कभी ना कभी आएगा और अगली फॉर्म में बाहर आएगा।
सो इट इज़ बेटर कि आप एक्सप्रेस करें।
इट इज बेटर कि उसको रैशनल फॉर्म में लेके आके रैशनलिटी से उसको अगर बाहर निकालेंगे
राइट राइट, जी जी,
तो वो उसके चैनल से बाहर निकलेगा। You will also feel relief and you will also feel free,
okay, यानी ज़रूरत है इन्हें ग्रीफ काउंसलर के पास जाने की।
क्योंकि दो साल हो गए हैं उसके लिए। अदरवाइज अगर चार छह महीने होते तो I would say it's a process, everybody human goes through this.
It's normal, everyone goes through this.
कोई एक्सप्रेस कर पाता है, कोई नहीं कर पाता है, कोई सामने कर पाता है, कोई पीछे करता है, कोई अकेले में रोता है, कोई सबके सामने रोता है, कोई दहाड़े मार के रोता है, कोई खाली ऐसा अंदर अंदर रोता है, लेकिन रोना तो जरूरी है,
ठीक है, जी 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 जी, फील करता है, right. It is important, it is important.
Express तो करना, भले आप रो नहीं, एक्सप्रेस तो करना पड़ेगा।
जी, किसी भी तरह से करो। जी।
एक्सप्रेस नहीं करोगे तो सप्रेस रहेगा, सप्रेस करेगा तो अगली फॉर्म में बाहर आएगा, अगली फॉर्म में बाहर आएगा तो diabetes, blood pressure, cancer, X Y Z क्या आता है you don't know, I don't know.
हाँ, बाहर आएगा। Not right. Right right, exactly exactly. ज़रूरत है ब्रदर आपको एक काउंसलर के पास जाने की जो आपके इमोशंस को एक्सेस कर सके, ताकि आप लाइट फील करें और अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर सके। Right doctor, will move on to the next question.
Please. Bismillah.
हमारे व्यूअर का कहना है कि वेकेशंस का वक्त है और मेरे बच्चे हॉलिडे पे जाने की बात कर रहे हैं, लेकिन डॉक्टर मेरी माली हालत ठीक नहीं है, मुझे उनका दिल नहीं तोड़ना, मैं उन्हें कैसे समझाऊं? शायद ये एक सवाल हमारे बहुत सारे व्यूअर्स के लिए जवाब बन जाए।
पहले तो मैं समझ लूं कि वेकेशन एंड माली हालत, they don't go hand to hand together.
पर एक्चुअली डॉक्टर अगर आजकल के बच्चों की बात करो तो उनके लिए तो वेकेशन कहीं दूर जाना, दूसरी सिटी, दूसरी कंट्री में जाना होता है, हमारे जैसा दौर नहीं रहा अब।
मैं आपकी बात से मुत्तफिक नहीं हूँ।
ओके जी,
मुझे मेरे बच्चे को बैठ के समझाना चाहिए कि बॉस चलो now geared up, vacation आ गया है, we are going to enjoy this vacation.
okay, How?
अभी आप लोगों को सबको पता है कि भाई हमारी थोड़ी माली हालत, फाइनेंशियल हालत, I am talking to my बच्चा लोग, हाँ?
अच्छा, बच्चों को बोल सकते हैं ऐसा?
बिल्कुल, क्यों नहीं बोलने का, हकीकत बताने का।
लोग सोचते ना हम क्यों हमारे बच्चों को बोले ऐसा, वो हमारे बारे में क्या सोचेंगे।
नहीं, उसको उसको उसके पास गरीबी नहीं गानी है, उसको बोलने का कि ठीक है देखो अभी ये सिचुएशन ऐसी है कि एक टनल ऐसी आई है कि डैडी को थोड़ा फाइनेंशियल क्रंच है, but we all need your help, we are going to enjoy this vacation.
जी
आप देख रहे हो मेरे इमोशंस कैसे बदल रहे हैं क्या, you get up.
जी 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 जी, Positively बोलें।
तो बच्चा भी समझेगा कि यार पैसा is not important, I want my daddy, I want my mummy, I want my brother, this is called vacation.
Exactly,
Vacation का मतलब क्या, what is the definition of vacation?
Spend, ji, टू स्पेंड क्वालिटी टाइम।
Routine से बाहर आना।
जी
तो नियर बाय गार्डन में जा सकते, नियर बाय बीच पे जा सकते हैं,
बिल्कुल जा सकते हैं, एब्सोल्युटली। घर में हाउसी खेल सकते हैं जी, वो इम्पोर्टेंट है
हाँ, anything, connection, that is important. हम अपने बच्चे को समझाएंगे बॉस नथिंग टू वरी, हम लोग जाएंगे शाम को फुटबॉल देखने, फुटबॉल खेलने।
जी।
अब इतना तो बंदा अफोर्ड कर सकता है बॉम्बे में कि एक फुटबॉल तो ले ले यार,
हर कोई कर सकता है। बीच पर चले जाए, वॉक करे, गार्डन में जाए ji,
करीब के गार्डन में चले जाए। And you you also see, आप वेकेशन में जाओगे तो आपको आपकी सर्विस छोड़नी पड़ेगी आठ दिन के लिए, चार दिन के लिए, दो दिन के लिए। आप बोलो भाई मैं पूरा महीना आपके साथ में दो दो घंटे बिताऊंगा रोज शाम में।
रोज शाम में बाहर जाएंगे।
Why vacation, why for three days, why for one week, why not for one month?
क्या ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? कनेक्शन बनाना ji ji.
Connection, emotional connection, physical connection, intellect connection
मसला यही है कि हमने अपने आप को मटेरियल चीज़ों से अटैच किया है।
attach कर दिया। ये पूरा महीना मैं आपका हाथ पकड़ के हम लोग दोनों मगरिब इशा की नमाज पढ़ने जाएंगे। ये पूरा महीना मैं आ जाऊंगा, अपन रोज सुबह फजर में उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, वहां के बाद में नियर बाय गार्डन में जाएंगे।
राइट,
मैं मझगांव का नाम ले नहीं रहा हूँ because Bombay का नहीं है, मुझे नहीं पता है कि बॉम्बे बॉम्बे कोई भी नियर बाय गार्डन में जाएंगे हम लोग, वॉक पे जाएंगे हम लोग, रनिंग पे जाएंगे हम लोग, जॉग पे जाएंगे।
exactly, exactly. हर सिटी में होते हैं गार्डन्स। एग्जैक्टली। जी जी, टाइम स्पेंड करें।
बच्चा लोग needs connection, they don't need. मैंने इसीलिए बोला कि मैं आपकी बात से मुत्तफिक नहीं करूंगा।
जी जी,
मैं मेरे बेटे को गले लगा लूँ ना, that is vacation for him.
Spend time with them.
मेरी वाइफ मेरे बेटे को गले लगा लेने, that is vacation time for him.
जी, और ज़रूरी नहीं है ना कि हमारे बच्चे भी यही सोचते हैं ना कि उनके लिए वेकेशन क्या है, जब उनके पापा छुट्टी लेके उनके साथ टाइम स्पेंड करें।
सिंपल.
तो छुट्टी लेने की ज़रूरत क्यों है, हर शाम स्पेंड करें।
अब ये जो मैं आपकी मैं आपकी बात काटता हूँ, मुझे माफ़ करना, मुझे माफ़ करना, मुझे याद आया है, आप जो बोलते हो ना कि पैसे है बच्चे लोग, ये कंपैरिजन है कि मेरा पड़ोसी जो माथेरान गया,
जी, मैं भी जाऊंगा।
वो वहां पे वेकेशन किया, उसने लोनावला में किया, उसने महाबलेश्वर में किया, उसने पेरिस में किया, उसने स्वीडन में किया, उसने जिनीवा में किया।
जी, तो मुझे भी करना है। जी,
भाई नो कंपैरिजन। हम लोग एक यूनिट है, एक यूनिट के साथ में एंजॉय करेंगे and will enjoy, that is vacation for us.
exactly Exactly. और आपने तो बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया डॉक्टर। मतलब अगर हम सोचें तो अगर भले ही आपके नेबर्स हो, आपके फ्रेंड्स हो, महाबलेश्वर चले जाएं, पेरिस चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, कुछ दिनों के लिए जाएंगे, फिर तो लौट के आएंगे ना। लेकिन हमें ये सोचना है कि अगर हम अपने बच्चों के साथ पूरी समर्स हर शाम कोई एक्टिविटी करेंगे, कोई जगह जाएंगे, गार्डन जाएंगे, बीच जाएंगे, तो ये वेकेशन वो चार दिन के वेकेशन से तो बेटर है doctor.
बेहतर है। And you don't need money for this.
Exactly, a very good solution, a very good solution. And I am sure कि हमारे जितने भी व्यूअर्स देख रहे हैं, जो भी बच्चे हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, वो ये समझ चुके होंगे कि वेकेशंस का मतलब ये नहीं होता कि आप कहीं दूर जाएं। उसका मतलब यही है ना कि हम हमारी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करें। तो क्यों सिर्फ महीने के चार या पाँच दिन स्पेंड करें, क्यों हर शाम स्पेंड ना करें, हर सुबह स्पेंड ना करें? तो जाइए, आपके बच्चों को गार्डन्स लेके जाइए, बीच लेके जाइए। अगर आप मुंबई में रहते हैं तो हमारे पास कई सारे ऑप्शंस हैं, आप अच्छे से घूम सकते हैं, आप अपने बच्चों के साथ इंडोर गेम्स भी खेल सकते हैं, time spend कर सकते हैं।
Yes yes yes,
और इससे अच्छा वेकेशन आपके बच्चों के लिए क्या होगा, right doctor?
please,
Doctor thank you so much, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, इतने अच्छे सजेशंस दिए, सॉल्यूशंस दिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे व्यूअर्स सिर्फ हमारा प्रोग्राम सुनेंगे ही नहीं बल्कि इस पर वर्क भी ज़रूर करेंगे।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
जी
तो हमारी मेहनत, ये चैनल की मेहनत कामयाब होगी अगर हमारे व्यूअर्स अपने इम्प्लीमेंट करेंगे।
एग्जैक्टली, जी जी,
ये चैनल बहुत मेहनत कर रहा है और वो चैनल का इंटेंशन ही ये है कि अवेयरनेस हो और लोग अपने अपने थॉट प्रोसेस के जो है वो करेक्शन पे लाए, रैशनल थॉट प्रोसेस करें।
एग्जैक्टली, जी। जी बिल्कुल ठीक, यही हमारा मकसद है।
प्लीज़।
जी तो व्यूअर्स, आखिर में बस आपसे यही कहना चाहेंगे कि इस वेकेशन के टाइम में अपने आप को ज़रा सोशल मीडिया से डिसकनेक्ट करें और अपने घर वालों से कनेक्ट करें और इस कनेक्शन को इन समर्स में इतना स्ट्रांग बनाएं कि इन वेकेशंस के बाद भी आपको सोशल मीडिया की ज़रूरत ना पड़े। कोशिश करें अपने घर वालों के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करने की। इसी उम्मीद के साथ हमें दीजिए इजाज़त, पर बने रहिए Channel WIN के साथ। Paygham e Insaniyat। शुक्रिया।